केंद्रीय कृषि मंत्रालय द्वारा एक हज़ार एक सौ बीस दशमलव दो शून्य लाख टन के रिकॉर्ड उत्पादन का अनुमान लगाए जाने से उत्साहित खाद्य मंत्रालय ने चालू रबी मार्केटिंग के लिए तीन सौ तिहत्तर लाख टन गेहूं की खरीद का यह महत्वाकांक्षी लक्ष्य निर्धारित किया है, लेकिन मौजूदा स्थिति को देखते हुए गेहूं की कुल सरकारी खरीद इस नियत लक्ष्य से कम से कम 100 लाख यानी एक करोड़ टन पीछे रह जाने की संभावना है। यह बहुत बड़ा अंतर है। यह ध्यान रखना भी आवश्यक है कि एक अप्रैल को जब नया रबी मार्केटिंग सीजन औपचारिक तौर पर आरंभ हुआ था, तब भारतीय खाद्य निगम के पास महज 75 से छिहत्तर लाख टन गेहूं का स्टॉक बचा हुआ था, जो न्यूनतम अनिवार्य बफर मात्रा चौहत्तर दशमलव आठ शून्य लाख टन के लगभग बराबर ही है। इस बार गेहूं की कुल सरकारी खरीद अधिक से अधिक 27 लाख टन तक पहुंचने की संभावना है। इसमें से एक सौ चौरासी लाख टन का उपयोग प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में होना है, जबकि अन्य उद्देश्यों में भी अच्छी मात्रा में इसका इस्तेमाल होगा। इसमें भारत ब्रांड आटा की बिक्री भी शामिल है। इसके अलावा खुले बाजार बिक्री योजना भी दोबारा शुरू होने की संभावना है। कुल मिलाकर गेहूं की आपूर्ति एवं उपलब्धता की स्थिति जटिल रह सकती है। बड़े बड़े उत्पादकों के पास गेहूं का स्टॉक तो मौजूद है, मगर वे नीचे दाम पर उसे बेचने के इच्छुक नहीं है। इसके फलस्वरूप अगले महीने से गेहूं का बाजार भाव सुधर सकता है। फ्लोर मिलर्स एवं व्यापारियों प्रोसेसर्स के पास गेहूं का सीमित स्टॉक बचा हुआ है। Bureau report, market times TV.